भारत की मेजबानी में खेले जा रहे वन डे वर्ल्ड कप दो हजार तेईस में कल तीसरा बड़ा उलट फेर हुआ है कल चन्ने के मेच चिदंबरम स्टेडियम में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच एक काफी रोमान्चप माच खेला गया जिसमें अफगान टीम ने आच विकेट से शानदार जीत तरश की है बुर्ल कप में एक छोटी टीम का जीतना काफी बड़ा माना जा रहा है और पाकिस्तानी टीम की परफॉर्मेंस के लिहास से ये मैच काफी अपसेटिंग था इससे पहले अफगानिस्तान टीम ने डिफेंडिंग चांपियन्स इंग्लैंड को 79 रनों से हरा कर पहला उलट फेर किया था पहले बल्लेवाजी करते हुए पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए 283 रनों का टारगेट सेट किया जिसे अफगानिस्तान की टीम ने दो विकेट गवां कर हासल कर लिया वंडे में अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के खिलाफ पहली बार जीत दर्च की है दोनों टीमों के बीच अब तक आठ वंडे मैचिस हुए हैं जिसमें पाकिस्तान ने साथ मैचिस जीते और कल इतिहास को पलटते हुए अफगानी टीम ने अपनी जीत के साथ पाकिस्तान के खिलाफ अपना खाता खोल लिया वंडे वर्ल्ड कप में अफगानिस्तान की ये तीसरी जीत है इससे पहले अफगानी टीम ने 2015 में स्कॉटलैंड और इसी सीजन में इंगलैंड को हराया था अफगानी टीम ने 2015 में विश्व कप खेलना शुरू किया था तब से अब तक वर्ल्ड कप में कुल 20 माचेस खेले जिसमें से अफगानिस्तान ने तीन ही जीते हैं अंग तालिका में पाकिस्तान टीम पाचवे और अफगानिस्तान टीम छटे स्थान पर बनी हुई है